वो मुसलमानों के दुश्मन है Owaisi. उन्होंने हमें बरगलाया।
गंभीरता से बोल रहे हैं आप?
मैं बड़े जिम्मेदारी से कहता हूँ और मैं पसमांदा समाज की ओर से कह रहा हूँ कि Owaisi ने इस देश के मुसलमानों को बरगलाया, बहकाया और डर दिखाया।
हाँ। हाँ।
वो हैदराबाद के मुसलमानों का नेता हो सकता है, लेकिन हमारे भारत के मुसलमानों का नेता Owaisi कभी नहीं हो सकता, अकबरुद्दीन कभी नहीं हो सकता। वो लोग वहाँ के नेता हैं। हमारे देश के मुसलमान, सर भारत के मुसलमान Owaisi जैसे टुच्चे वक्ता माने वक्ता को,
मतलब Owaisi Owaisi इंडिया के नहीं है?
अरे है इंडिया का।
और जब मुसलमान खुशहाल है, देश का मुसलमान खुशहाल हो रहा है और समृद्धि की तरफ बढ़ रहा है, देश की तरक्की के साथ अपना योगदान दे रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं PoliticalAdda और मैं हूं आपके साथ आशीष तिवारी। बात फिर से वही 2019 में सिटीजनशिप यानी डबल CAA ऐसा आया कि जिसके बाद से 24 में यह लागू जब हुआ सी डबल ए, तो उसमें एक, एक तरीके से विरोधाभास होता दिख रहा है। कई जगह असम को ले लीजिए, तमिलनाडु को ले लीजिए, और mamtabanerjee इस पर मुखर होती दिख रही हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal कह रहे हैं कि रोजगार तो है नहीं, दूसरे देश के लोगों को देश में बुला लिया जा रहा है। इन्हीं सबको लेकर के आखिर में देश के लोग इसका विरोध कर रहे हैं या सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ लोग हमारे साथ थे तो हमने जानने की कोशिश की कि आखिर में उनकी अपनी ओपिनियन क्या है। क्या ये लग जाने से नागरिक अगर यहाँ पे आए हैं, वो अल्पसंख्यक नागरिक आए हैं, अगर उनको रहने की व्यवस्था यहाँ दी जा रही है जिसकी वो अपेक्षा लगाए बैठे हैं, तो आम जनमानस इसको लेकर क्या सोचता है? हमारे साथ एक तादाद है, जानने की कोशिश करते हैं। क्या शुभ नाम हुआ भाई?
मेरा नाम सरफराज है।
सरफराज जी, एक बात तो ये भी आ जाती है कि आखिर में चुनाव के दौरान, ये बार बार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग आरोप लगा रहे हैं, अगर इनको लाना ही था तो पहले क्यों नहीं ला दिए? ये चुनावी एक तरीके का जुमला बता रहे हैं लोग। AkhileshYadav कह रहे हैं कि देश में रोजगार की बात होती नहीं है, देश में बात हो रही है सबको अपना लेने की। अरे बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है, यही AkhileshYadav के साथ साथ अरविंद Kejriwal कह रहे हैं।
नहीं, अरविंद Kejriwal तो खैर जो भी बात करते हैं वो तो जुमलेबाजी करते हैं, उनकी बात में कोई दम और सच्चाई नहीं होती है।
हाँ, जुमलेबाजी, हाँ,
अब आ जाइए उत्तर प्रदेश में AkhileshYadav की बात, तो AkhileshYadav जी जो हैं, क्या नोएडा में जब आते थे तो क्या मिथक था उनके दिमाग में, क्या हम जाएंगे तो हमारी कुर्सी चली जाएगी, हैं?
हाँ, हाँ,
लेकिन योगी जी आते हैं, पाँच पाँच और सात सात बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो मजबूत मुख्यमंत्री साबित हुए हैं और जो विकास पुरुष साबित हुए हैं वो आ रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री नोएडा में आ रहे हैं, इनकी कुर्सी को तो कोई खतरा नहीं हुआ।
हाँ,
लेकिन एक बात बताइए, विकास की बात करते हैं, विकास नहीं हुआ। विकास इस गौतम बुद्ध नगर के अंदर जेवर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है, तो क्या ये विकास के रूप में नहीं है? उस खुर्जा के अंदर इतना बड़ा जो एनटीपीसी बहुत बड़ा बिजली पावर बन रहा है, क्या वो विकास नहीं है? और इतने बड़े बड़े हाईवे जो बन रहे हैं, क्या वो विकास नहीं है? बड़े बड़े संस्कृति मंत्रालय द्वारा यहाँ पे बिल्डिंगें दी गई हैं और इतने बड़े बड़े जो यहाँ पर आ, जो रोजगार के लिए हब बना दिए गए हैं, बड़े बड़े IT बनाए गए हैं, बड़े बड़े यहाँ पर उद्योगपति आकर अपना अपना उद्योग लगा रहे हैं, तो क्या ये विकास नहीं है? लेकिन जब ये सरकारें थी तो यहाँ पे उद्योगपति भागने के लिए मजबूर हो गया था, क्योंकि गुंडा राज हो गया था। आज गुंडा कहाँ है? गुंडा गायब हो गया। गुंडा आज मुंह छुपाने के लिए जगह ढूंढ रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी गुंडा आपको दिखाई नहीं देगा। अतीक जैसे गुंडे, उनका जो इलाज कर दिया, और जितने भी बड़े गुंडे थे उनका इलाज कर दिया। ये किसी की गुंडे की सगी नहीं है, ये विकास में जो सहमति देते हैं, जो विकास के साथ खड़े होते हैं, उनकी सरकार है ये।
सरकार है। लेकिन बात तो यहाँ फिर से आ गई कि आखिर में CAA लागू जो हुआ, आप समर्थन करने के लिए उतर गए, लेकिन मुसलमान मुसलमानों के जो हितुआ हैं या अच्छे नेता हैं, बड़े नेता हैं, वो वैसे कहते हैं कि ये गोडसे की विचारधारा के लोग हैं, ये दोयम दर्जे की नागरिकता के लिए हमें
नहीं, ये बात तो कहना गलत है कि वो मुसलमानों के नेता हैं या मुसलमानों के बड़े नेता हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
अरे हाँ,
वो मुसलमानों के बड़े नेता कैसे ठेकेदार हो जाएंगे? भाई मुसलमान यहाँ पे हर योजना का लाभ ले रहा है।
हाँ, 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 हाँ,
उत्तर प्रदेश के अंदर सारी योजनाएं आती हैं, चाहे वो राशन की योजना हो, चाहे वो रोजगार की योजना हो, चाहे वो घर में गैस सिलेंडर की योजना हो, चाहे मकान बनाने की योजना हो, चाहे किसान सम्मान निधि की योजना हो, सारी योजनाएं सबको मिलती हैं। तो वो इस तरह की बातें क्यों करते हैं? रही बात मुसलमानों की, मुसलमान तो खुशहाल है, और जब मुसलमान खुशहाल है, देश का मुसलमान खुशहाल हो रहा है और समृद्धि की तरफ बढ़ रहा है, देश की तरक्की के साथ अपना योगदान दे रहा है, तो उनको इस बात की केवल एक बात आती है कि मुसलमानों को डर और भय की, डर और भय की राजनीति, भ्रम और भय की राजनीति करके उनको गुमराह करके अपनी तरफ को मोड़ना चाहते हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। और मुसलमान अब इस बात को समझ चुका है, पढ़ पढ़ा लिखा मुसलमान जो बात है वो और समझा भी रहा है और खुद भी समझ चुका है कि अब देश का मुसलमान केवल देश की तरक्की के साथ लगेगा, देश की तरक्की के साथ शामिल होगा और अपना भविष्य तरक्की में तलाशेगा।
तरक्की में तलाशेगा। भाई साहब थोड़ा सा आगे आइए, क्या शुभ नाम हुआ आपका?
मेरा नाम चांद खान, मैं नोएडा से ही हूँ।
चांद, कहाँ के रहने वाले हैं? नोएडा के रहने वाले हैं। चांद, पिछली बार जो शाहीन बाग में बवाल हुआ था, यही कानून था ना, इस बार फिर से सुरक्षा बढ़ा दी गई है, क्या लगता है कि इस बार माहौल फिर वैसा तो नहीं देखने को मिलेगा?
नहीं, अब अब नहीं देखने को मिलेगा वैसा, क्योंकि योगी जी और मोदी जी ने उनका इलाज कर दिया है।
क्यों?
जो विपक्ष तो विपक्ष लोग थे उन्होंने इलाज कर दिया है पहले ही।
हाँ,
उन्होंने अपने अपनी टीम लगा दी, वो सब भीतर से भीतर ही बात कर रहे हैं, बाहर नहीं निकल के आ रहे हैं।
हाँ,
ऐसा माहौल नहीं होगा, ना कोई मरेगा, ना कोई कटेगा, ना कोई फिटेगा।
बाहर नहीं।
सब अपने अपने घर पर सही है, अपना काम देख रहे हैं, अपने बिजनेस में है, कमा रहे हैं, जो कह रहा है उन्हें कहने दो।
हम्म, हम्म, क्या लगता है आप लोग समर्थन की तरफ हैं, बहुत सारे लोग विरोध की तरफ हैं, समर्थन क्यों कर रहे हैं आप?
भैया समर्थन की एक ही वजह है, हमारे देश हमारे देश की जनसंख्या।
हाँ, हाँ, हाँ,
अगर मोदी जी ने ये किया है तो कंट्रोल करने के लिए किया है।
हाँ,
अगर ये इसमें जो बौद्ध हैं, हिंदू हैं, इनकी संख्या बहुत कम है।
हाँ, हाँ,
थोड़े से अगर लोग वो आ जाएंगे, बेचारे परेशान हैं दूसरे देशों में, उनको हमारे देश में रोजगार मिल, उनके साथ अत्याचार हो रहा है, शोषण हो रहा है पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ, सिखों के साथ, उन लोगों को अगर इंडिया की नागरिकता मिल जाएगी तो उसमें क्या बुराई है।
हाँ,
और अगर ये mamtabanerjee चाहती है कि इनके साथ साथ रोहिंग्या को भी दे दो, और रोहिंग्या की आबादी इतनी हो जाएगी हमारे देश में कि हम ही लोगों को रोजगार मिलना मुश्किल हो जाएगा। आज जो चौक पे जाओ, एक दिहाड़ी छः सौ रुपये ले रहा है मजदूर, आज के डेट में छः सौ रुपये चौक की दिहाड़ी है मजदूर की। और अब अगर वो लोग अगर आ गए ठोक के यहाँ पे, तो इतना रेट गिर जाएगा कि जो वो मतलब पूरा देश में बेरोजगारी का पूरा आतंकवाद, टेररिस्ट सब फैल जाएगा, क्योंकि उनके पास कुछ है नहीं। रोहिंग्या में और पाकिस्तान से अगर इजाज़त दे दिया है, अफगानिस्तान से, इराक से, ईरान से, तो मुस्लिम आबादी बहुत ज़्यादा है, वो आ जाएंगे तो हमारे देश में हमारे देश का हनन हो जाएगा।
हनन हो जाएगा। आपका क्या शुभ नाम हुआ भाई साहब?
भरत मिश्रा।
अच्छा भरत जी, एक चीज ये बताइए कि आखिर में ये जो लोग विरोध कर रहे हैं, खासतौर से राजनीतिक पार्टियों के जो लोग हैं, वो कह रहे हैं कि भाई CAA जो लागू हुआ ये गलत तरीका है और हम इसका विरोध करते हैं, अपने प्रदेशों में लागू भी नहीं होने देंगे, ऐसा क्यों कर रहे हैं वो?
सर एक बात बताइए, इसके पहले mamtabanerjee ने कहा था कि मैं भाजपा का टीका नहीं लगवाऊंगी।
हाँ। हाँ।
आपको याद होगा सर कि मैं भाजपा का कोविड का टीका नहीं लगवाऊंगी, ये भाजपा वालों का है।
हाँ।
मुलायम सिंह का लड़का AkhileshYadav ने भी कहा था कि मैं भाजपा का टीका नहीं लगवाऊंगा भैया, ये तो भाजपा वाले का है, BJP वालों का है, ये नहीं लगवाऊंगा मैं।
AkhileshYadav,
आज नहीं तो कल इन लोगों की जो दुर्बुद्धि है सद्बुद्धि में बदलेगी और ये लोग भी मान जाएंगे कि हाँ जी CAA मस्ट है हमारे देश के लिए, हमारे कौम के लिए, हमारे राज्य के लिए। ये लोग एक न एक दिन लाइन पे आएंगे सर, श्योर है कि आएंगे। और mamtabanerjee की जहाँ तक बात कर रहे हैं सर, तो उसको तो CAA का मतलब भी नहीं मालूम है कि CAA का फुल फॉर्म पूछा जाए तो आप पूछिए ना, नहीं बता पाएगी वो, वो बता ही नहीं पाएगी, एकदम बिल्कुल नहीं बता पाएगी।
आपको ऐसा क्यों लगता है?
मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि CAA का मतलब नहीं बता पाएगी वो, उसका फुल फॉर्म नहीं बता पाएगी वो।
हाँ। हाँ।
तो जब CAA का जिसको फुल फॉर्म नहीं पता है वो इसका विरोधी करेगा ना सर।
हाँ।
जिसके बारे में हमको ए बी सी डी जानकारी ही ना हो तो हम विरोधी करेंगे ना उसके बारे में। जब उसको जानकारी होगा कि CAA है क्या, तब तो उसका विरोध नहीं करेगी ना। अब Owaisi की बात है, Owaisi को बात कर रहे हैं कि ना Owaisi इसका विरोध कर रहा है।
हाँ।
हम्म, Owaisi हैदराबाद का नेता है, भारत का नेता नहीं है। मैं उसको भारत का नेता नहीं मानता हूँ, भारत के मुसलमानों का नेता नहीं है वो। वो हैदराबाद के मुसलमानों का नेता हो सकता है, लेकिन हमारे भारत के मुसलमानों का नेता Owaisi कभी नहीं हो सकता, अकबरुद्दीन कभी नहीं हो सकता। वो लोग वहाँ के नेता हैं। हमारे देश के मुसलमान सर, भारत के मुसलमान Owaisi जैसे टुच्चे वक्ता माने वक्ता को,
मतलब Owaisi Owaisi इंडिया के नहीं है?
अरे है इंडिया का, इंडिया विरोधी है सर, वो, वो भारत विरोधी है। अकबरुद्दीन, Owaisi, ये दोनों दोनों के दोनों भाई भारत विरोधी है, वो भारत विरोधी है। कौन कहते कोई भारत के हैं? वो भारत का खा के भारत का विरोध करते हैं सब। हमारे देश के पढ़े लिखे मुसलमानों को, अशिक्षित मुसलमानों को सब गुमराह करने का कोशिश कर रहे हैं। जो पढ़े लिखे हैं वो तो झांसे में नहीं आ रहे हैं दोनों भाई के, लेकिन जो थोड़ा कम पढ़े लिखे हैं उन लोगों के झांसे में आ जा रहे हैं। आज सर एक बात बताइए, उसी के कौम कहता है कि BJP का भी पार्टी है, उसको शर्म करना चाहिए कि हमें BJP का बी पार्टी कहा जा रहा है।
हाँ।
कम से कम इस पर भी तो शर्म करे कि BJP का बी पार्टी हमारे ही कौम के लोग हमको कह रहे हैं। और आज जो चल रहा है शिक्षा बांटने कि CAA हम लोग को लील जाएगा, हम लोग को निकल जाएगा, है आज जो शिक्षा बांट रहा है और फालतूपन की शिक्षा बांट रहा है।
हाँ।
एक बात और बता दूं सर, कहने के लिए बैरिस्टर है, लेकिन उसको बात करने का सबका बार बार कहता है कॉन्स्टिट्यूशन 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 के बारे में भी सीडी उसको कुछ भी जानकारी नहीं है।
ये मैं आपसे कह रहा हूँ, कहने के लिए बैरिस्टर है और किसी भी बात को ले जाइए ना, वो कॉन्स्टिट्यूशन पे जाता है।
हाँ।
कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन है, क्यों नहीं मेंशन है भैया? तू जो कहेगा वही मेंशन है, बाकी जो भाजपा कहेगा वो मेंशन नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, उनका कहने का मतलब आखिर में चौदह से ये अभी क्यों आया? उन्नीस में जब आया था तो बाईस में ले लेते, तेईस में हो जाता, आखिर में चुनाव के दौरान क्यों आ रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने।
हाँ हाँ
Owaisi ने नहीं पता कि धारा तीन सौ तक कब हटाई गई, Owaisi को नहीं पता कि एक विधान एक विधान कब किया गया, पता है ना।
हाँ
सारे जंजाल कब वन टाइम खत्म कर देते मोदी जी, योगी जी ने, मोदी जी ने, मोदी जी ने जो सत्तर वर्ष को जंजाल था एक एक कर काटा है। चाहे वो महिलाओं का बिल हो, चाहे तिब्बत तलाक हो, चाहे सीओ हो, चाहे एनआरसी हो, और चाहे अब यूसीसी हो, कमिंग यूसीसी आने वाला है। तब Owaisi क्या कहेंगे? तब क्या कहेंगे मुसलमानों को Owaisi? आज जवाब दे आपके चैनल माध्यम में कहता हूँ कि जब यूसीसी आएगा तब क्या कहेंगे? कहते हैं कि आपने कहा कि पहले क्यों नहीं आया?
हाँ।
अरे पहले कितने काम कर दिए, विकास किया, पहले सड़क का जाल बचाया, राम मंदिर बनवाया, देश को जी ट्वेंटी दिलाया, घर घर शौचालय पहुंचाया, जनधन खाते खुलवाए, किसानों को सम्मान दी थी। क्या विकास नहीं है? क्या सारा काम एक साथ कर देते? बारी बारी से रोग कटेगा। जब बुखार आता है ना तो दो दिन, तीन दिन, चार पाँच दिन बुखार रहता है। तो ये बुखार सत्तर वर्षों का है, इसमें पचास साल लगेंगे ठीक करने में देश को। और दो हज़ार सैंतालीस में ये हिंदू राष्ट्र कहा जाएगा, क्योंकि दुनिया में एक ही हिंदू राष्ट्र हिंदुस्तान है। और हमें गर्व है हिंदुओं पर, हमें गर्व है हिंदुस्तान पर, हमें गर्व है कि हम हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं। मोदी जी ने वो काम कर दिया है, हिंदुओं का गर्व से चीना चौड़ा होगा, मुस्लिम समाज उसके साथ भागीदार रहेगा, सिख समाज।
भागीदार होने नहीं देंगे। कह रहे हैं कि यही बुखार जो आप कह रहे हो, कह रहे हैं यही बुखार जो 2014 के बाद से ये कहा जा रहा था कि आपस में भाईचारा खत्म हो रहा है, तो क्या ये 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 उसका परिणाम नहीं हो सकता?
ये हमें कौन रोकेगा? Owaisi नहीं रोकेगा हमारे को, ममता हमें नहीं रोकेगी, Kejriwal हमें नहीं रोकेगा, AkhileshYadav हमें रोकेगा। हम स्वतंत्र हैं, हम देश के मुसलमान हैं, हम कटे बड़े मुसलमान हैं, हम हिंदुओं के साथ हैं। हमारा बड़ा भाई हिंदुस्तान में हिंदू है और मोदी सरकार हमारे लिए मसीहा है, हमारा देवता है हिंदू समाज का। लेकिन अब मैं और बात कह दूँ कि अब युग बदल गया है, राम राज की बिहार चल गई है। अब Owaisi जी, ममता जी, Kejriwal जी, कितना आप सीना पीट लो, मोदी राज आने वाला है, फिर योगी राज आएगा। अभी तो सन्या, अभी तो स्वयंसेवक आया है, फिर एक सन्यासी आने वाला है। Congress ने सत्ता के नशे में और कथाकथित जो हमारे मुसलमान समाज के लोग थे,
हम्म। तथाकथित मत कहिए उनको।
मुट्ठी भर लोग, मुट्ठी भर लोग, हाँ वो मुट्ठे भी लोग,
अरे भाई साहब सुनिए तो, Owaisi क्या कह रहे हैं? Owaisi कह रहे क्रिमिनोलॉजी समझिए इनकी। पहले सूचना आएगी किसकी? चुनाव की, कि अब तारीख तय होने वाली है, उसके बाद CAA लेके आएंगे। ये गोडसे की विचारधारा वाले लोग हैं, मुस्लिम समाज को क्या करना चाह रहे हैं? दोयम दर्जा देना चाहते हैं। वो नेता नहीं है, सरपरस्त नहीं है वो।
हाँ हाँ हाँ, अपने वो मुसलमानों के दुश्मन है Owaisi.
उन्होंने हमें बरगलाया।
गंभीरता से बोल रहे हैं आप?
मैं बड़ी जिम्मेदारी से कहता हूँ और मैं पसमांदा समाज को से कह रहा हूँ कि Owaisi ने इस देश के मुसलमानों को बरगलाया, बहकाया और डर दिखाया कि Congress आ जाएगी तो आपको देश छोड़ना पड़ जाएगा, Congress आ जाएगी तो आरएसएस आपको मार देगा, Congress आ जाएगी तो बजरंग दल आपको दाढ़ी काट देगा।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये हमें बहकाया, डर बहकाया और जो कहीं ना कहीं हमारे देश के मुसलमान गुमराह कर दिया, हमें दूर रखा। और मस्जिदों से ऐलान होते थे Owaisi के सामने कि आज चुनाव होने वाला है भारत में और Congress का वोट दो मुसलमानों, भाजपा का वोट मत दो। आज वो आवाज़ बंद कर दी है। कश्मीर से बता दूं मैं, कश्मीर में क्या किया था नरसंहार इन अब्दुल्ला ने, मुफ्ती ने Congress की गोद में बैठकर, अब्दुल्ला मुसलमान, मुफ्ती मुसलमान, हिंदुओं को, बहन बेटियों को जो नरसंहार किया है, हिंदुओं को तबाह किया है। मध्य से आवाज़ आती थी, या तो देश छोड़ दो, कश्मीर छोड़ दो, या मुसलमान हो जाओ, नहीं तो मार दिए जाओगे। पत्थरबाजी होती थी, हमारे शहीद मारे जाते थे। आज पत्थरबाजी बंद हो गई, आज आवाज़ें बंद हो गई आज मस्जिदों से। आज जो हिंदू समाज के लोग हैं वापस कश्मीर में जा रहे हैं। आज देवता ने वो काम कर दिया है, एक इतिहास रच दिया है हिंदुस्तान में कि वो गरीबों का भी है, वो मजदूरों का भी है, वो माँ का भी है, वो बेटी का भी है, वो बहन का भी है, वो भाई का भी है, वो भटियारे का भी है, वो सुनार का भी है, वो लोहार का भी है, वो बढ़ई का भी है, वो तेली का भी है, वो नाई का भी है, वो सक्का का भी है, वो खड्डे खोदने वाले का भी है, वो माला बुनने वाला का भी है, वो छोटे से छोटा काम तालाब खोदने वाला का भी है, वो मछुआरा का भी है। उसका नाम है नरेंद्र मोदी। वो देश का देवता है, वो हमारा मसीहा है, वो हमारा बड़ा भाई है। सत्तर वर्षों में नहीं पाए हम लोग। आज हमारे घर में सम्मान निधि आ रही है, शौचालय आ रहे हैं, उज्ज्वला गैस योजना आ रही है, राशन कार्ड बन रहे हैं।